दोस्तों, शायद ही दुनिया में कोई ऐसा व्यक्ति होगा, ऐसी कोई महिला होगी जिसकी ज़िंदगी में संघर्ष और परेशानियां ना हों। आज की जो मैं कहानी आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये कहानी है एक महिला की। उस महिला की ज़िंदगी में भी संघर्ष और परेशानियों की भरमार थी। उस महिला का इतना दुखद अंत होगा शायद ही किसी ने कल्पना की होगी। और इस महिला के 3 बच्चे हैं, तीनों का भी दुखद अंत होता है। और ये किसने और क्यों किया, ये जानने के लिए तमाम लोग सोशल मीडिया पर पन्ने दर पन्ने पलट रहे थे। लेकिन जब जानकारी मिलती है कि ये किसने किया है तो सब लोग भौचक के रह जाते हैं। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, मैं Usman Saifi. दोस्तों, आज की जो सच्ची कहानी मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये सच्ची कहानी है उत्तर प्रदेश के ज़िला आगरा की। यहाँ का एक इलाका है Kucha Sadhuram. इस इलाके से 22 जुलाई की सुबह लगभग 9:30 बजे के आसपास कंट्रोल रूम को फ़ोन पहुंचता है कि इस इलाके में एक ही घर के 4 सदस्यों का मर्डर होता है, यानी कि माँ और 3 बच्चों की हत्या कर दी जाती है। इस खबर को सुनने के बाद पुलिस के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, पुलिस सख्ते में आ जाती है। आनन फानन ही उस इलाके को कुछ ही देर में छावनी में तब्दील कर दिया जाता है कि कहीं कोई बड़ा हादसा ना हो जाए, पब्लिक का गुस्सा ना बढ़ जाए। पुलिस जब मौके पर पहुंचती है तब तक उस घर के अंदर किसी ने प्रवेश नहीं किया था। लगभग 60 गज का एक मकान जो 2 मंजिल बना हुआ है। पुलिस दौड़ते हुए जाती है और देखती है कि फ्लोर पर एक महिला की लाश पड़ी हुई है, कुछ ही पास में एक बच्चे की लाश पड़ी थी। फिर पुलिस ऊपर पहली मंजिल पर पहुंचती है, देखती है कि बेड पर एक बेटी और बेटा, इनके बारे में पता किया जाता है तो जानकारी होती है कि जो महिला है इसका नाम है Rekha राठौर, उम्र लगभग 35 साल। इसका सबसे बड़ा बेटा वंश जिसकी उम्र लगभग 12 साल, दूसरे नंबर का बेटा पारस जिसकी उम्र लगभग 10 साल, एक बेटी माही जिसकी उम्र लगभग 8 साल। यहाँ जहाँ लाश पड़ी हुई है वहीं पास में पूजा की थाली पड़ी हुई है। पुलिस ने यह समझने में ज़रा सी भी देर नहीं लगाई कि हो ना हो ये हत्याएं जो हुई हैं वो तंत्र मंत्र के चलते हुई हैं और हत्यारे ने पूजा पाठ करने के बाद इनकी किसी धारदार हथियार से गला रेतकर हत्या कर दी है। यह खबर अखबारों में, सोशल मीडिया पर बहुत तेज़ी के साथ फैल जाती है और आगरा ही नहीं बल्कि आसपास के ज़िलों की सीमाओं को पार करती हुई प्रदेश और देश भी पार कर जाती है और हर कोई जानना चाहता है कि एक महिला को किसने और क्यों मारा है।
पुलिस तंत्र मंत्र पर ज़्यादा देर नहीं टिक पाई, क्योंकि इस एंगल पर पुलिस फेल हो चुकी थी। इसके बाद सोशल मीडिया से जुड़े हुए कुछ लोगों से जो बातचीत होती थी उनके बारे में पन्ने दर पन्ने पलटे, लेकिन यहाँ से भी पुलिस को कोई सफलता नहीं मिलती है। फिर इसके पति के बारे में जानकारी जुटाई जाती है तो पता चलता है कि 2 साल पहले पति से तलाक हो चुका है और हिस्से में यही 60 गज का मकान और लगभग 7 लाख रुपए मिलते हैं। पुलिस और भी गहराई में जानने की कोशिश करती है, आसपास के लोगों से पूछताछ करती है। महिला का व्यवहार बहुत अच्छा है आसपास के लोगों के प्रति, कभी किसी से झगड़ा नहीं, परिवार की ज़्यादा दखल भी इस घर में नहीं है। फिर सफाई वाले से लेकर दूध वाला, बिजली वाला, प्रेस वाला, स्कूल, सभी एंगल को पुलिस बारी बारी से तलाश करने की कोशिश करती है, मगर पुलिस के हाथ कुछ नहीं लगता है। फिर भी पुलिस ने लगभग 50 से ज़्यादा लोगों को हिरासत में ले रखा है और पुलिस कोई चांस छोड़ना नहीं चाहती है। लेकिन एक एक दिन करके दिन गुजरते चले जाते हैं। 21 तारीख की दोपहर 12:30 बजे की ये घटना बताई जा रही थी और 22 जुलाई आ जाती है, 23, 24, 25, इस तरह से दिन गुजर जाते हैं और लोगों के अंदर एक क्यूरियोसिटी है कि आखिर ये हत्या किसने की है, क्यों की है। हर कोई अखबार के पन्ने पलट रहा है, सोशल मीडिया पे दिख रहा है, फेसबुक, ट्विटर, जो भी हाथ लगता है उसके बारे में जानने की कोशिश की जाती है। लेकिन पुलिस कहीं ना कहीं अपने आप को असहाय महसूस कर रही थी। लेकिन एक टीम थी पुलिस की जो खुद को असहाय महसूस नहीं कर रही थी, बल्कि उसके हाथ कुछ ऐसे सबूत लगे थे कि वो हत्यारे के बहुत करीब तक पहुंच चुकी थी। था क्या इसमें मामला कि एक व्यक्ति सीसीटीवी कैमरे में जाता हुआ कैद हो जाता है, जहां स्कूटर जो होता है वो Rekha राठौर का होता है। Rekha राठौर के स्कूटर से ये कौन व्यक्ति जा रहा है, चेहरा साफ नहीं है, लेकिन कद काठी से पहचानने की कोशिश की जाती है, थोड़ा बहुत पता चलता है। उसके बाद पुलिस इस महिला की सीडीआर निकलवाती है। सीडीआर में जितने लोगों से भी कांटेक्ट बना हुआ है उन सभी लोगों के कांटेक्ट लिस्ट खंगालने के बाद ये देखा जाता है कि इस आसपास की लोकेशन में कौन लोग थे जब ये हत्या हुई है। तब एक नाम सामने आता है, चौंकाने वाला नाम, जिसकी किसी ने कल्पना नहीं की थी। यानी कि यह हत्या 21 तारीख को होती है और ये व्यक्ति 22 और 23 जुलाई को गायब रहता है। उसके बाद 24 के बाद से ये व्यक्ति पुलिस के इर्द गिर्द ही घूमता रहता है, पुलिस की जांच में सहयोग करता है। जब पुलिस उसे देखती है तो उसे यकीन ही नहीं होता कि शायद ये भी जांच का एक विषय हो सकता है, ये भी कटघरे में शामिल हो सकता है। वो कोई और व्यक्ति नहीं था, बल्कि इस Rekha राठौर के परिवार का, रिश्तेदार का एक सदस्य है, जिसको ये भाई बोलती है और वो बचपन से उसको राखी बांधता हुआ चला रहा है। पुलिस ने उसको हिरासत में लेती है और सख्ती से पूछताछ करती है। जब पूछताछ करती है तो पता चलता है कि उसने लगभग 2 लाख रुपए उधार ले रखे हैं और Rekha राठौर अब इस आगरा को छोड़कर दिल्ली में जाना चाहती है। दिल्ली में यहीं बच्चों को पढ़ाएगी लिखाएगी, उन्हें कामयाब इंसान बनाना चाहती है। लेकिन उसको ये घर बेचना है और ये घर बेचने की बात वो अपने भाई संतोष से कहती है कि कोई ऐसी पार्टी जो मेरा घर खरीद सके, मुझे यहाँ रहना नहीं है, क्योंकि यहाँ पर उसके पति सुनील राठौर की यादें जुड़ी हुई हैं। सुनील राठौर से वो अलग हो चुकी है पूरी तरह से और वो इन यादों को हमेशा के लिए ख़त्म करना चाहती है। हालांकि ये पुलिस की जब जांच में आता है कि सुनील राठौर जो उसका पति है, उसने तलाक के बाद में फिर कभी इस महिला से संपर्क नहीं साधा, इसलिए पुलिस की जो शक की सुइयाँ थीं उस पर भी गुजर रही हैं, घूम रही हैं। लेकिन क्योंकि ये इस कांटेक्ट में नहीं था और ये सब मामला अपना ख़त्म कर चुका है, तो पुलिस ने उसको ज़्यादा देर तक अपने पास नहीं रखा। हालांकि हिरासत में रहा ये अलग बात है। संतोष कुमार से जब आगे पूछताछ की जाती है तब संतोष कुमार कहता है कि उसने Rekha राठौर से अलग अलग बार में 10 कभी 15 हज़ार रुपये, लगभग 1 लाख रुपए और उधार ले रखे हैं। Rekha राठौर अपने पैसों को लेकर बार बार तगादे कर रही है। उधर संतोष का कामकाज बिल्कुल बेकार हुआ है। संतोष चाहता है कि ये पैसे भी ना देने पड़ें, अपना काम भी हो जाए। तो मकान दिखवाने के बहाने वो अपने एक दोस्त अंशुल और बीरो को घर पे लेके आता है। ये बात है 21 जुलाई की दोपहर 12 बजकर लगभग 10 मिनट के आसपास। ये बैठकर पहले चाय पीते हैं और चाय पीने के बाद इस बीच Rekha राठौर पूजा करने के लिए जा रही है। वो पूजा करने की थाली वाली इसकी सजी हुई है पहले से। ये लोग नाश्ता वास्ता करते हैं और उधर वो पूजा करके जैसे निकलती है तो घर दिखाने के लिए कि देखो ये कमरा ऐसा है, ये घर है, ये जब कोई हम अपनी प्रॉपर्टी बेचते हैं तो उसके बारे में बारीकी से दिखवाते हैं, बताते हैं। यही मौका मिलता है और मौका मिलते ही संतोष अपने दोस्तों के साथ मिलकर अपनी बहन की धारदार हथियार से गर्दन काट देता है। बस इस बात को, इस वाक्य को जो उसका बेटा है बीच वाला, जिसकी उम्र लगभग 10 साल है, पारस, ये देख लेता है। माँ का जब गला कट रहा है तो ये पारस इसको देख लेता है, तो ये भागकर उसको भी पकड़ लेते हैं और उसका भी गला काट देते हैं। अब इन्हें कहीं ना कहीं हत्यारों को ये डर तो था ही कि ये पोल खुल जाएगी, तो ये लोग छत पे जाते हैं और ऊपर माही और वंश भी होते हैं, उनका भी ठीक वैसे ही गला काटते हैं जैसे माँ और बेटे का काटा है। वो बेड पर पड़े हुए हैं तो वैसे के वैसे पड़े रहते हैं।
हत्यारों ने घटना को अंजाम दे दिया है लगभग दोपहर के 12:30 बजे के आसपास, और इसके बाद वो घर के अंदर 4:10 तक रहते हैं, यानी कि घर का एक एक कोना खंगाल मारते हैं। संतोष ने खुद स्वीकार किया है कि जो पति से तलाक के बाद 7 लाख रुपए मिले थे, शायद वो रुपए घर के अंदर ही रखे हुए थे। आज इसकी हत्या करने के बाद वो शायद वो पैसे का मेन इरादा था, लेकिन घर के अंदर उतने रुपए नहीं मिले, मिले तो 2-2.5 हज़ार रुपये के आसपास। थोड़ी सी jewelery मिली थी, बच्चों के जो टैबलेट हैं, लैपटॉप और मोबाइल, इसके अलावा कुछ बड़ी चीज़ हाथ नहीं लगती है। जाते जाते वो अपने साथ स्कूटर भी ले जाते हैं। हत्या करने की एक ही वजह थी, Rekha राठौर के पैसे, उसकी जेवरात, लेकिन उसके पास इतनी बड़ी प्रॉपर्टी या इतना बड़ा सामान मिला ही नहीं जैसी संतोष ने एक उम्मीद जताई थी। और संतोष ने अपने आप को छिपाने की बहुत कोशिश की, लेकिन कभी कत्ल कभी छुपता नहीं है, सच हमेशा सामने आ ही जाता है। वक्त ज़रूर लगता है, लेकिन सच्चाई कभी छुपती नहीं है। पुलिस ने 2 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। अंशुल अभी फरार चल रहा है। पुलिस दावा कर रही है कि तीसरे आरोपी को भी गिरफ्तार करके वो जेल भेज देगी। लेकिन दोस्तों, इस घटना से हमें एक सीख ये मिलती है कि कितना ही कोई करीबी हो, एकदम से विश्वास नहीं करना चाहिए, खासकर ऐसी महिलाओं को जो बिल्कुल अकेली रहती हैं, तन्हा रहती हैं, जो अपने परिवार से, पति से सबसे अलग रहती हैं। उनके लिए जीवन में अलग होने के बाद संघर्ष बढ़ जाता है, परेशानी बढ़ जाती है। सोचो ज़रा कि 3 बच्चों की परवरिश, उनकी पढ़ाई लिखाई, ये सब कितनी मुश्किल हो जाती है एक औरत के लिए, जबकि एक व्यक्ति या उसका परिवार मिलकर सब कुछ कर सकता है, लेकिन एक महिला के लिए वाकई मुश्किल है। यहाँ Rekha राठौर का और उसके बच्चों का जो दुखद अंत है वो वाकई अपने आप में एक परेशान करने वाला है, दिल दुखाने वाला है। पुलिस ने जब इस घटना का खुलासा किया है, पुलिस भी खुद आश्चर्यचकित थी कि एक भाई अपनी बहन का और अपने भांजी भांजों का किस तरह से मर्डर कर सकता है, समझ नहीं आता। दोस्तों, इस कहानी को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना नहीं, किसी का दिल दुखाना नहीं, बल्कि आपको सचेत करना है, आपको जागरूक करना है। आप जहाँ भी रहें अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।